हेलो एवरीवन, आज है फोर्थ जुलाई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं IDFC First Bank के बारे में और साथ ही साथ उनके मर्जर के बारे में भी, क्योंकि मर्जर में जो स्वैप रेशियो सामने आया है जिसके चलते अगर हम देखें तो आज IDFC First Bank में पाँच परसेंट की गिरावट है, जबकि आईडीएफसी लिमिटेड में गिरावट नहीं है। बातचीत करेंगे कि आखिर इसकी वजह क्या है, खरीदारी के मौके बन भी रहे हैं कि नहीं, और अगर बनेंगे तो कहां पर बनेंगे। देखिए, वीडियो को शुरू करूं उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो IDFC First Bank का शेयर आज देखें तो सेवेंटी सेवन रुपीज़ पे अभी ट्रेड कर रहा है, पाँच परसेंट की बड़ी गिरावट आई है। और इससे पहले अगर हम बात करें तो पहले ये बढ़ता हुआ नजर आया था सेवेंटी वन रुपीज़ से। एक महीने में अगर आप देखोगे तो सेवेंटी वन रुपीज़ से बड़ा मूव आया, एट्टी टू रुपीज़ तक गया, फिर थोड़ा सा करेक्शन दिखाया, फिर वापस से तेज़ी आई थी यहाँ पर, वापस अभी आज के दिन में गिरावट देखने को मिली है, वरना पहले मर्जर से पहले तेज़ी ही देखने को यहाँ पर मिल रही थी। एक साल में भैया वाकई में अच्छा पैसा बनाकर दिया है इसने, एक सौ तीस परसेंट का रिटर्न लोगों ने कमाया है। शानदार शेयर है ये। और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो, मैंने कहा था कि भैया चालीस पचास रुपए के नीचे जब तक मिल रहा है दबा के खरीदारी करो, कोई डरने की बात नहीं है। और उसके बाद अगर आप देखो तो लंबे समय तक इसने कंसोलिडेट भी किया था, वापस गिरा भी था, बाद में बड़ी रफ्तार इसने दिखाई थी। और अभी देखो मर्जर को लेकर जो आज की गिरावट है IDFC First Bank में, वो सिर्फ और सिर्फ मर्जर को लेकर है। और मर्जर में भी सिर्फ और सिर्फ वजह है इनके स्वैप की, जो स्वैप रेशियो सामने आया है, क्योंकि स्वैप रेशियो में जो आईडीएफसी लिमिटेड है उसका फ़ायदा हुआ है, ठीक है। और उसके शेयर्स में देखा जाए तो शुरुआती दौर में तेज़ी थी, आज के टाइम पर चार परसेंट की तेज़ी इसने दिखाई थी, लेकिन बाद में ये भी गिर गया और अभी यहाँ पर गिरावट नहीं है, लेकिन जो गिरावट है वो हमें देखने को मिल रही है IDFC First Bank में। अब यहाँ पर हुआ क्या, अब यहाँ पर हुआ ये है कि स्वैप रेशियो जो अनाउंस हुआ है जिसके चलते थोड़ा सा यहाँ पर ट्रिगर हुआ है। The board of IDFC Limited and IDFC First Bank finally announce the share swap ratio for the merger of on two on second three, मतलब सॉरी जुलाई थ्री। तो शेयर होल्डर्स जो है, जो आईडीएफसी लिमिटेड के शेयर होल्डर्स को है, उसको आईडीएफसी बैंक के एक सौ पचपन शेयर्स मिलेंगे, जिनके पास भी सौ शेयर्स होंगे आईडीएफसी लिमिटेड के। और देखो आईडीएफसी लिमिटेड जो है वो सीधा मर्जर होने वाला है IDFC First Bank में, ठीक है। तो जिनके पास IDFC First Bank का शेयर है उनके तो उतने ही रहेंगे, लेकिन जिनके पास आईडीएफसी लिमिटेड का शेयर है उनको अपने हर सौ शेयर जिनके पास होंगे उसके मुकाबले एक सौ पचपन शेयर्स मिलेंगे। अब यहाँ पर आप सिंपल मैथ्स लगाओ कि प्राइस क्या है इनका। अब मान लो कि आज से पहले इसका जो प्राइस था, कल तक इसका जो प्राइस था वो एट्टी रुपीज़, अस्सी रुपये के आसपास का था, ठीक है, और इसका प्राइस था एक सौ दस रुपये के आसपास, ये मान के चलते हम। तो यहाँ पर मान लो कि जिन लोगों मतलब आठ हज़ार, मतलब अगर आपके पास IDFC First Bank के सौ शेयर्स हैं तो आपकी जो कुल वैल्यू निकल कर आती है इन्वेस्टमेंट की वो हो जाती है आठ हज़ार रुपये, ठीक है, आठ हज़ार रुपये है। जबकि यहाँ पर हुआ ये कि मान लो कि जिनके पास आईडीएफसी लिमिटेड के सौ शेयर्स थे, ठीक है, सौ शेयर्स, और उनका कुल इन्वेस्टमेंट होता है ग्यारह हज़ार रुपये, ठीक है। अगर मैं इसको द-, मैं एक सौ दस रुपये का प्राइस यहाँ पर अगर लेके चल रहा हूँ तो ग्यारह हज़ार रुपये का होता है। अगर उनको IDFC First Bank के एक सौ पचपन शेयर्स मिलेंगे तो उनका ग्यारह हज़ार रुपये का जो इन्वेस्टमेंट है वो बन जाएगा बारह हज़ार चार सौ रुपये। तो प्रीमियम यहाँ पर ज़्यादा है इनका। अब देखिए अगर हम थर्ड जुलाई का क्लोजिंग प्राइस देखेंगे तो IDFC limited share holders are getting premium of seventeen percent, मतलब ज़्यादा, मतलब उनको ज़्यादा मतलब मिल रहा है यहाँ पर। और यही वजह है कि आज के टाइम पर अब दोनों में से किसी एक को तो एडजस्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो सेटल होने से पहले ये हो रहा है कि भैया प्राइस सेटल हो रहा है दोनों का, ठीक है। तो दोनों में से या तो भैया IDFC First Bank गिर जाए, ठीक है, ये एक बड़ा चीज़ है, या तो IDFC First Bank गिर जाए या तो फिर आईडीएफसी लिमिटेड गिर जाए। तो ये चीज़ होने वाली है यहाँ पर। और यही वजह है कि आज के दिन में हमें IDFC First Bank में गिरावट देखने को मिल रही है। और देखो मुझे लगता है कि जो सत्रह परसेंट प्रीमियम जो है वो जब होगा तब शायद और शायद कम हो जाएगा और मुझे लगता है कि वापस एडजस्ट हो जाएगा। सिंपल एडजस्टेड वाला चीज़ यहाँ पर चल रहा है, तो डरने वाली कोई बात यहाँ पर है नहीं, कोई नेगेटिव खबर नहीं है IDFC First Bank के लिए। सिंपल सी बात है, जो स्वैप रेशियो अनाउंस हुआ है उसके चलते यहाँ पर ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही है। अगर हम बात करी जाए कंपनी को लेकर तो analyst expect the spread to contract as merger process. We will recommended any spread trade only when the spread is at adequate level as per the merger close timeline. Hypothetically, if spreads is available 13-14%, then it is good level to enter, but looks unlikely to happen. ये इनका कहना है। देखो सिंपल सी बात है, एक बार या चीज़ों को सेटल हो जाने दीजिए, लेकिन अगर आपके पास है तो बेच के भागने की भी ज़रूरत नहीं है। कंपनी अच्छी है यहाँ पर। और आप देखो तो IDFC through its non financial holding company holds, अगर आईडीएफसी लिमिटेड के बाद अगर हम देखें तो वही इनकी पेरेंट कंपनी है जिनके पास IDFC First Bank के तकरीबन चालीस परसेंट की स्टेक है। After the merger the book value as per the bank will increase by four point nine percent as calculated on audited financial. तो अगर मर्जर हो जाएगा तो इनकी बुक वैल्यू जो है वो बढ़ जाएगी, सिंपल सी बात है यहाँ पर। तो देखिए मर्जर होना ही है, ठीक है, और आगे भी होगा, मतलब आगे भी कई सारी बैंक के साथ हो सकता है, लेकिन हाँ अभी ये मर्जर होना है। और सिंपल सी जो अभी आज चीज़ निकल कर आई है वो ये है कि भैया प्राइस एडजस्ट हो, मतलब प्राइस अभी एडजस्ट हो रहा है, ठीक है। और शायद हो सकता है कि IDFC First Bank थोड़ा सा और फर्दर अगर टूटता भी है तो खरीदारी के ही मौके बनेंगे, बेचने के नहीं। मुझे बैंक पसंद है और मैं लॉन्ग टर्म की यहाँ पर बात करूँगा। अभी अगर आप देखोगे तो आईडीएफसी लिमिटेड जो है वो रिकवर कर रहा है, एक सौ दस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है ये। यहाँ पर गिरावट नहीं है, गिरावट IDFC First Bank में है, क्योंकि एडजस्ट इसी को करना है, इसी को करना है। अगर फंडामेंटली अगर हम देखें इस बैंक के बारे में तो भैया इसका जो मार्केट कैप है वो 54,000 करोड़ के आसपास का है। मर्जर के बाद शायद और थोड़ा बढ़ जाएगा यहाँ पर इसका मार्केट कैप। अगर बात करी जाए कंपनी के डिविडेंड की तो हालांकि वो पे नहीं कर रहा है। 2018 में इसने पे किया तो उसके बाद डिविडेंड पे आउट नहीं हुआ है और मुझे लगता है कि शायद डिविडेंड पे आउट शायद शुरू हो सकता है अगले साल से, क्योंकि पिछले दो सालों में इनने अच्छा पैसा बनाया है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो आप देखिए रेवेन्यू में बहुत बड़ी तेज़ी आई है, बहुत बड़ी। लास्ट क्वार्टर में 7,822 करोड़ के रेवेन्यू थे, जो इससे पहले पिछले साल 5,385 करोड़ थे। मतलब लगातार इनके रेवेन्यू में बड़ी बढ़ोतरी हो रही है, बड़ी बढ़ोतरी यहाँ पर होती नजर आ रही है। प्रॉफिट भी अगर आप देखो तो 816 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अच्छा प्रॉफिट है, खराब नहीं है, अच्छा प्रॉफिट है ये। इससे पहले 600 करोड़ था, इससे पहले 550 करोड़ था, इससे पहले 485 करोड़ था, इससे पहले 350 करोड़ था। तो प्रॉफिट इनके लगातार बढ़ रहे हैं। और कंपनी में अगर आप देखो शेयर होल्डिंग की अगर हम बात करें तो प्रमोटर के पास 39.99% की होल्डिंग है। प्रमोटर वही है आईडीएफसी लिमिटेड, एक भी शेयर गिरवी नहीं है। पब्लिक के पास 29.06% की होल्डिंग है, एफआईएस के पास 19.31% की होल्डिंग देखने को मिल रही है। म्यूचुअल फंड के पास 2.72% है, इंश्योरेंस कंपनी के पास 4.22% है और अदर्स के पास 4.70% की होल्डिंग देखने को मिल रही है। देखिए ओवरऑल जो मर्जर हो रहा है वो डेफिनेटली फेवर में ही है बैंक के, कोई ख़राब चीज़ नहीं है। हालांकि जो गिरावट की वजह यही है कि जो जो इनका स्वैप रेशियो आया उसी ने आज इसको परेशान किया है। लेकिन मेरे हिसाब से अगर नीचे की तरफ जाता है खरीदारी के मौके यहाँ पर बनेंगे, पैनिक में आकर बेचने की ज़रूरत नहीं है। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, बाकी मर्जी आपकी है। आगे देखेंगे कि भैया क्या होता है, किस तरीके से होता है, कब तक प्रोसेस कंप्लीट करी जाएगी, वो आने वाले दिनों में हमें ऑलरेडी पता चल जाएगा। तो ये तो बात हुई IDFC First Bank की। इसके अलावा एनालिसिस के लिए जिस पोर्टल का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ Trade Brains, अगर आप भी इसको यूज़ करना चाहते हैं तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप मेरा Coupon Code HSA20 का इस्तेमाल करोगे तो आपको 20% डिस्काउंट भी मिल जाएगा। कई सारे बेहतरीन फीचर्स हैं यहाँ पर, जहाँ पर आप एक क्लिक में फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग पेनी स्टॉक को ढूंढ सकते हैं, अच्छा डिविडेंड पे करने वाली कंपनी को ढूंढ सकते हैं। इसके अलावा जो बड़े बड़े इन्वेस्टर्स हैं ना, वो क्या खरीद रहे हैं, उनका पूरा का पूरा पोर्टफोलियो आप चेकआउट कर सकते हैं। और काफ़ी शेयर्स आपको ऐसे मिलेंगे जिसका नाम तक आपने सुना नहीं होगा। तो जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है और मेरा Coupon Code यूज़ करिए। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और IDFC First Bank के बारे में आप क्या सोचते हैं और इस पूरे के पूरे मर्जर के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.